Hello everyone, welcome back to my YouTube channel CY Competition Classes. आज हम यहाँ पे KVS PGT Chemistry का जो सॉल्व पेपर चल रहा था वहाँ पे हमने कल क्वेश्चन नंबर 83 तक सॉल्व कर लिया था। आज हम क्वेश्चन नंबर 84 के क्वेश्चन को देखेंगे। 84 में देखिए क्या पूछा है, the temperature at which N two molecules have same average speed. तो आप एवरेज स्पीड का फार्मूला पढ़ते हैं मॉलिक्यूलर वेलोसिटी में। जब आप मॉलिक्यूलर वेलोसिटी पढ़ते हैं तो वहाँ पे आप रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी पढ़ते हैं, एवरेज स्पीड पढ़ते हैं, root mean square average speed पढ़ते हैं। ये सारे फार्मूले आप वहाँ पे पढ़ते हैं। As helium atom at 330 kelvins. तो क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि कौन सा टेम्परेचर होगा जिस पे नाइट्रोजन मॉलिक्यूल्स की और हीलियम एटम्स की दोनों के टेम्परेचर क्या हो जाएंगे, एक जैसे हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे। और हीलियम का टेम्परेचर यहाँ पे दिया है और नाइट्रोजन का क्या करना है, निकालना है। अब यहाँ पे हम फार्मूला अप्लाई करेंगे एवरेज स्पीड का, और इसी क्रम में देखेंगे अगला क्वेश्चन हम यहाँ पे लिए हैं 85 नंबर। 85 नंबर में क्या है, the ionization enthalpy of hydrogen atoms in its ground state is 13.6 electron volt. The second ionization enthalpy of helium is closest to. तो इन दोनों क्वेश्चन को आज हम सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम यहाँ पे देखेंगे जो एवरेज स्पीड होता है उसका जो फार्मूला होता है एवरेज स्पीड का, म्यू एवरेज बराबर होता है eight R T divide by pi M. R क्या है, गैस कांस्टेंट, टी क्या है, टेम्परेचर है, एम क्या है, मोलर मास है। क्वेश्चन में कहा रहा है कि molar mass of N two, nitrogen का जो एवरेज स्पीड होगी वो जो एवरेज स्पीड है हीलियम एटम्स की, ये दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। तो अगर हम इसका एवरेज स्पीड में टेम्परेचर को टी वन माने और मोलर मास एम की जगह पे एम एन टू कर दें, और जो इसके एवरेज स्पीड का फार्मूला लिखें, इसका टेम्परेचर टी टू कर दें, और इसका जो एवरेज स्पीड निकालें एम की जगह पे क्या कर देंगे, एम हीलियम। तो मोलर मास ऑफ नाइट्रोजन कितना आएगा, 14 प्लस 14 बराबर 28 हो जाएगा, और हीलियम का कितना होगा, 4 होगा। तब इसी फार्मूले में हम दोनों वैल्यू को पुट करते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, 8 into R into T one और पाई इंटू एम एन टू की जगह पे क्या लिख सकते हैं, 28। तो क्या लिखेंगे, 28 बराबर root under 8 into R into T two दिया है, यानी टेम्परेचर किसका, हीलियम का कितना दिया है, देखिए 330 केल्विन, कितना दिया है, 330 केल्विन। तो इसकी जगह पे क्या लिखेंगे, 330 kelvin divide by pi into helium का मॉलिक्यूलर मास कितना है, 4। अब अगर हम यहाँ पे बात करें तो पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा जब आप ओपन करेंगे, आर से आर कैंसिल आउट हो जाएगा, 8 से 8 कैंसिल आउट हो जाएगा, और रूट अंडर से रूट अंडर भी कैंसिल आउट हो जाएगा। बचेगा क्या, टी वन बराबर ट्वेंटी एट और यहाँ इधर क्या बचेगा, three zero three divide by four. इसको कैसे लिख सकते हैं, टी वन इंटू फोर बराबर three zero three into twenty eight, या फिर टी वन बराबर क्या लिख सकते हैं, three zero three three zero three three zero into twenty eight divide by four. अब इसको आप क्या करिए, मल्टीप्लिकेशन कीजिए। अगर इसको करेंगे ट्वेंटी एट से तो ये सेवन बार जाएगा। अब सेवन को क्या करिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो टी वन बराबर क्या निकल के आएगा, सेवन जीरो सेवन तो वन होगा, टू थ्री वन जीरो आएगा टी वन की वैल्यू, टेम्परेचर आ गया। अब देखिए ऑप्शन में कहीं ऑप्शन आपको मिल रहा है देखने के लिए, हाँ देखिए दिया है टू थ्री वन जीरो, तो ऑप्शन जो फोर्थ वाला होगा वो क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो एक बार हम क्वेश्चन को फिर से समझा देते हैं आपको किस तरीके से आप निकालेंगे। क्वेश्चन को एकदम ध्यान से पढ़िए, क्वेश्चन में ये आंसर आपका छिपा होता है। क्वेश्चन में कहा है कि ऐसा कौन सा टेम्परेचर होगा जिसपे नाइट्रोजन मॉलिक्यूल्स की एवरेज स्पीड और हीलियम एटम्स की सेम हो जाएगी। तो आप एवरेज स्पीड का फार्मूला लगाएंगे, म्यू एवरेज बराबर eight R T divide by pi M. R gas constant है, टी टेम्परेचर है, एम मोलर मास है और एम एन टू का मोलर मास आ गया ट्वेंटी एट और हीलियम का मोलर मास एट आ गया। हीलियम का टेम्परेचर गिवन था, हमने एन टू का इस फार्मूले से निकाल लिया। अगर आपको क्वेश्चन में कोई डाउट्स हो तो आप हमें जरूर बताइएगा और इस क्वेश्चन पेपर्स का पीडीएफ हम बहुत जल्द आप लोगों को प्रोवाइड करेंगे। अगला क्वेश्चन है the ionization enthalpy of helium atoms. जो हीलियम एटम्स हैं इसकी आयोनाइजेशन एंथैल्पी गिवन है, यानी हाइड्रोजन की गिवन है। तो हाइड्रोजन की आयोनाइजेशन एनर्जी कितनी दिया है, थर्टीन पॉइंट सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट। पूछा the second electron affinity of helium, जो हीलियम है यानी क्या है इसका इलेक्ट्रॉन का वन एस टू। तो आप क्या कहते हैं कि कोई भी अगर आपका सेल्स है इसमें से जो इलेक्ट्रॉन है इसको निकालने के लिए जितनी एनर्जी की रिक्वायर्ड होगी, रिक्वायर्ड होगी जितनी एनर्जी की, वही उसकी क्या होगी, आयोनाइजेशन एनर्जी होगी, जितनी एनर्जी रिक्वायर्ड होगी। तो इसके लिए हम फार्मूला क्या लगाते हैं, एन बराबर क्या होगा, minus thirteen point six divide by N square into Z square, जहाँ पे जेड क्या होगा, एटॉमिक नंबर। अगला हम देखेंगे एन क्या होगा, सेल नंबर, कि किस सेल में आपके इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो अगर हम हीलियम की बात करें तो पहले सेल में ही इलेक्ट्रॉन है ना, हीलियम वन एस टू, तो यहाँ पे एन की जगह पे क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। और हीलियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है, टू होता है।
तो एन की जेड की जगह पे क्या रखेंगे, टू रखेंगे। अब इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को क्या करिए, सॉल्व कीजिए। तो ई एन बराबर क्या होगा, minus thirteen point six into two का स्क्वायर करेंगे डिवाइड बाई वन का स्क्वायर करेंगे, तो क्या होगा, minus thirteen point six into four. अब इसको मल्टीप्लाई कीजिए तो क्या आएगा, फोर हो जाएगा, ये भी फोर हो जाएगा और एक फाइव हो जाएगा और माइनस, तो माइनस फिफ्टी फोर पॉइंट फोर आएगा। अब माइनस फिफ्टी पॉइंट फोर आ रहा है। अब इसको हम न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इतनी एनर्जी आपको पॉजिटिव में देनी पड़ेगी, इतनी एनर्जी आपको क्या करनी पड़ेगी, पॉजिटिव देनी पड़ेगी, तभी आप इस इलेक्ट्रॉन को क्या करेंगे, रिमूव कर पाएंगे। तो यहाँ पे जो आयोनाइजेशन एनर्जी देनी पड़ेगी कितनी देनी पड़ेगी, fifty four point four electron volt to required to, जो हीलियम का सेकेंड इलेक्ट्रॉन है उसको निकालने के लिए आपको fifty four point four electron volt energy देनी पड़ेगी। या फिर कहीं कहीं कैसे करते हैं, जो आयोनाइजेशन एनर्जी निकालते हैं उसके लिए फार्मूला लगाते हैं ई इनफाइनाइट माइनस जो आप ई एन की वैल्यू निकाले रहते हैं, तो इनफाइनाइट माइनस जीरो माइनस जो वैल्यू कितनी आई है minus five point four electron volt. तो टोटल वैल्यू आयोनाइजेशन एनर्जी की क्या आ जाएगी, fifty four point four electron volt. तो आप ऑप्शन में देखेंगे गिवन होगा fifty four point four electron volt, इतनी ही एनर्जी क्या लगेगी, रिक्वायर्ड होगी इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए। तो सबसे ज़रूरी है कि आपको ये वाला फार्मूला पता होना चाहिए इसमें, तभी आप इस क्वेश्चन को कर पाएंगे, नहीं तो आप क्वेश्चन को कर नहीं पाएंगे। तो छोटे छोटे फार्मूले आपको याद करना बहुत ज़रूरी है। आपने यहाँ पे देखा कि एवरेज स्पीड का फार्मूला आपने लिखा था, किस तरीके से आप एवरेज स्पीड का फार्मूला लगाते हैं और किस तरीके से आप इस फार्मूले को नोट करते हैं। तो आपने दोनों क्वेश्चन सॉल्व किया। इसके अलावा प्रीवियस के कुछ क्वेश्चन हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में अपलोड है, आप उसको भी वहां से देखिए। आप रोज़ तीन चार पाँच क्वेश्चन की प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। अब हम मिलेंगे आपसे कल की क्लास में। Thanks for watching all of you. To join us our session please share it's all your friends. Thank you.